दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है उत्राखंड ब्यूटी चैनल पर और इस चैनल का धेय और मक्सद लोगों के जीवन में खुशाली और लोगों के जीवन को अच्छा बनाने का है और जीवन में हम कैसे स्प्रिच्वल और स्प्रिच्वली मोटिवेट रह सकते हैं और उसी एपिसोड पे हमारे आज की एक सौट स्टोरी है जिसका सीर्शक है इस्वर का नियाए इस्वर कैसे अपनी माध्यम से लोगों को नियाए देता है और उसके नियाए के आगे कुछ भी नहीं चल सकता दोस्तो कहानी ऐसी है कि एक रोच रास्ते में एक महात्मा अपने सिस्थि के साथ द्रह्मन पर निकले गुरुजी को ज्यादा इधर उदर की बाते करना पसंद नहीं था कम बोलना और सांति Пूर्वक अपना काम करना ही गुरु को प्रिय था परन्तु सिस से बहुत ही चपल था उसे हमेशा इधर उधर की बाते ही सूचती उसे दुसरी दुसरों की बातों में बड़ा ही आनन्द आता था चलते हुए जब वो तालाप से होकर गुजर रहते तो उन्होंने देखा की एक धीवर नदी में जाल डाले हुए है धीवर मतलब की जो मश्ली पकड़ने वाला होता है शिस से यह देख खड़ा हो गया और धीवर को अहिंसा पर्मो धर्म का उपदेश दिने लगा लेकिन धीवर कहां समझने वाला था पहले उसने टाल मटोल करनी चाहिए और बात जब बहुत ज़्यादा बढ़ गई तो शिस से और धीवर के बीच जगड़ा शुरू हो गया यह जगड़ा देख गुरुजी जो उनसे बहुत आगे बढ़ गये थे लौट के आये और शिस को अपने साथ चलने को कहा एवं शिस को पकड़ कर ले चले गुरुजी ने अपने शिस से कहा बेटा हम जैसे साध्यों का काम सिर्फ समझाना है इस्वर लेकिन इस्वर ने हम दंड देने के लिए धर्ती पर नहीं बेजा है तो यह बात सुनकर सिस ने महराज से पूछा महराज को न तो बहुत से डंडों के बारे में पता है और नहीं हमारे राजी के राजा बहुत बहुतों को डंड देते हैं तो आखिर इसको डंड कौन देगा तो सिस की इस बात का जवाब देते हुए गुरुजी ने बोला बेटा तुम निश्चिंत रहो इसे भी दंड देने वाली एक अलोकिक सक्ती इस दुनिया में मौजूद है जिसकी पहुच सभी जगह है इस्वर की दिस्टी सब तरह है और वो सब जगह पहुच जाते हैं इ इस जगड़े में पढ़ना गलत होगा इस लिए इस जगड़े से दूर रहो शिस्टी गुरुजी की बात सुनकर संतुस्ट हो गया और उनके साथ चल दिया इस बात को ठीक दो वर्स ही बीते थे कि एक दिन गुरुजी और शिस्टी दोनों उसी तालाब से होकर गुजरे शिस्टी भी अब दो साल पहले की बहुत धीरव धीवर वाली घटना बूल चुका था उन्होंने उसी तालाब के पास देखा कि एक चुटियल साप सांप बहुत कस्ट में था उसे हजारों चीटिया नोच नोच कर खा रही थी सिस्टी ने यह दिश्ट से देखा और उससे रहा न गया तया से उसका हिर्दे पिखल गया वह सर्प को चीटियों से बचाने के लिए जाने ही वाला था कि गुरुजी ने उसका हाथ पकड़ लिया और उसे जाने से मना करते हैं बोला बेटा इसे अपने कर्म काफल भोगने दो यदि अभी तुमने इसे रोकना चाहा तो इस विचारे को फिर से दुसरे जन्म में यह दुख भोगने होंगे क्योंकि कर्म काफल अवस्सी ही भोगना पड़ता है सिस्सी ने गुरुजी से पूचा गुरुजी इसने कौन सा कर्म किया है जो यह इस दुर्दसा में फसा है महराज बोले यह वह धीवर है जिसे तों पिछले वर्स इसी स्थान पर मचली ना मारने का उपदेश दे रहे थे और वह तुम्हारे साथ लड़ने के लिए आग बबुला हो जा रहा था वे मचलियां ही चीटी हैं जो इसे नोच-नोच कर खा रही है यह सुनते ही बड़े आस्चर इसे सिस्सी ने पूचा गुरुजी यह तो बड़ा ही विचित्र नयाय है गुरुजी ने कहा बेटा इसी लोक में स्वर्ग नरक के सारे दिश से मौजूद हैं हर संड में इस स्वर्ग के नयाय के नमूने देखने को मिल सकते हैं चाहे तुम्हारे कर्म सुभ हो या असुभ उसका फल तुमें ही भोगना पड़ता है इसलिए वेद में भगवान ने उब्देश देते हुए कहा है कि अपने कर्म को हमेशा याद रखो या विचारते रखो विचारते रहो कि तुमने क्या किया है क्योंकि ये सच है कि तुमको वहाँ भोगना पड़ेगा जीवन का हरसन कीमती है इसलिए बुरे कर्म के साथ व्यर्थ मत जाने दो अपने खाते में अच्छे कर्मों की बड़ोतरी करो और अच्छे कर्मों का प्रेणाम बहुत सुखद होगा और इसका उल्टा भी उतना ही सही है अगर आप बुरे कर्मों करोगे तो आपको एक दिन उन बुरे कर्मों का फल भी भुगतना पड़ेगा तो प्रिकृति और इस्वर का नियाई इस संसार में ही मौजूद है तो कोई भी कर्म इस बात को दिमाग में रखते हुए करना है कि जो भी हम अच्छा या बुरा कर्म करेंगे उसका परिणाम हमें इसी जीवन में और इसी संसार में मौगतना पड़ेगा दोस्तो हम चाहें इस बात पर विश्वास करें या नहीं लेकिन यह सत प्रतिसत सच है कि इस्वर हमेशा सही नियाई करते हैं और उनके नियाई करने का सीधा संबंध हमारे अपने कर्मों से है यदि हमने अपनी जीवन में बहुत अच्छे कर्म किय हैं तो किये हैं या अच्छे कर्म कर रहे हैं तो उसी के अनुरूположre हमारे साथ नयाई करेंगे यह जीवन हमें इसल梯े मिला है ताकि हम कुछ ऐसे कारिकर हैं जिनको देगकर इस्वर की आंख में भी हमारे प्रति प्रेम चलग उठें धन्यवाद